नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। होली की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। होली का त्यौहार उत्साह और भाईचारे का है, रंगों का त्यौहार है, जाति धर्म का भेद मिटाता है। होलिका की कथा सबसे अधिक प्रचलित है। साथ ही इसमें प्रहलाद की जो कथा है और होलिका की, इस कथा का श्रवण करने का इस दिन महत्व है। इस दिन नकारात्मक ऊर्जाएँ चरम पर होती है और नकारात्मक ऊर्जाओं से बचने के लिए होलिका दहन में कुछ विशेष वस्तुएँ भी अर्पित की जाती है। आज हम एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे जो आपके जीवन के सारे कष्ट को दूर करेगा और होली के समय जो भी आप प्रयोग करते हैं, टोटका करते हैं, वो कामयाबी जरूर देता है। प्रेम और सौहार्द का त्यौहार हो और होलिका दहन होली के एक दिन पहले फाल्गुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। वैसे तो भद्रा योग दोपहर एक बजे तक है, लेकिन होलिका दहन शाम को गोधूला बेला के बाद ही होगा। तो ज्योतिष की अगर माने तो रंगों के बिना जीवन अधूरा है, क्योंकि सात रंग इंद्रधनुष में भी है और हर रंग की एक अलग महिमा है। लेकिन आज जो हम बात करेंगे घर के मुख्य दरवाजे पर आखिर क्या डालें कि जीवन के हर कष्ट ही दूर हो जाए। देखिए, सबसे पहली बात तो इस बार होली और होलिका दहन यानी 28 मार्च और 29 मार्च दोनों ही दिन ये प्रयोग कीजिएगा। अगर एक ही दिन करते हैं तो भी चलेगा। सबसे पहले तो आप सुबह सोकर उठने के बाद सबसे पहला काम, जब आप घर का मेन डोर खोलिएगा तो खोलने के बाद थोड़ा सा गंगा जल लेकर अपने चौखट के पास हल्का सा छींटा डालें, मुख्य दरवाजे पर छींटा डालें। फिर आप घर की सफाई करने के पहले मुख्य दरवाजे को धो दें, झाड़ू नहीं लगाना है, पहले धो दें और फिर यहाँ पर आप झाड़ू लगाइए। पहले पानी डालना है फिर झाड़ू, क्योंकि इस समय लोग तांत्रिक क्रियाएं करते हैं, दुश्मनी निकालते हैं, आपसे हिंसा करते हैं, इसीलिए ऐसा करते हैं। अब ऐसे में आप चाहते हैं कि किसी भी तरह का परेशानी ना हो तो पहले आप झाड़ू ना लगाकर पहले पानी डालकर धोकर हटा दें। इससे क्या होगा, अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वो वापस से उसी के पास चला जाएगा। इसके बाद आप अपने घर में नमक या फिटकरी डालकर पानी में पोछा लगवाइए, पूरे घर की सफाई करवाइए। फिर आप एक छोटा सा काम करिएगा, क्योंकि होली का मौसम है तो अपने घर को तो सजाएंगे ही, तो आप चाहते हैं कि जीवन में बरकत हो, धन की कमी नहीं हो। वैसे तो हर किसी की चाहत होती है कि खूब पैसा रहे, तब एक छोटा सा काम करें, अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से हल्दी से स्वस्तिक या ओम का निशान बनाएं। शुभ मंगल चिन्ह बनाते हैं ना घर के मुख्य दरवाजे पर, बाहर की तरफ से बनाइएगा हल्दी से, पहले से बना हुआ है उसके ठीक ऊपर बनाइए। इसके बाद आम के पत्तों का बंधनवार जरूर लगाइए, चाहे रविवार के दिन लगाएं या सोमवार के दिन लगाएं, दोनों ही दिन बंधनवार लगाने के लिए सर्वोत्तम है। तो आप किसी भी एक दिन लगा सकते हैं। अब जब बंधनवार पुराना वाला कहीं रोड साइड डाल दें और इसको आप फ्रेश लगा लीजिए।
आम के पत्ते का जो बंधनवार है आपके स्वास्थ्य को भी अच्छा रहेगा और धन की मुश्किलों को भी दूर करेगा। फिर स्नान वगैरह कर कर भगवान सूर्य को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें ताकि जीवन में खुशियाँ आती रहे। तो घर के जो मुख्य दरवाजे को आपको बेहतर तरीके से सजाना है। अब चूँकि रंगों वाली होली या होलिका दहन के दिन आप शाम के समय एक छोटा सा काम कीजिएगा। अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर एक आप चाहें तो आटा का दिया बना लें या मिट्टी का दिया भी चलेगा। दो मुखा या चार मुखा दिया जलाइए। वैसे एक मुखा भी जला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये दिया सरसों के तेल का होगा। थोड़ा सा गुलाल रखिएगा, दिए के चारों तरफ डाल के अच्छे से सजा दीजिएगा और दीपक जलाइए। दीपक किसी पत्ते या दोने पर रखिएगा। घर के मुख्य दरवाजे के बाहर जलाना है और भगवान से प्रार्थना करें कि घर में सुख शांति कायम रहे। यकीन मानिए किसी भी तरह का निगेटिव एनर्जी आपके घर में नहीं आएगी। बहुत सिंपल है। पास में शिव जी का मंदिर होगा, अगर संभव हो तो एक लोटा जल सुबह अर्पित कराइएगा और अबीर उनको जरूर अर्पित कीजिएगा। अगर संभव हो तो, नहीं है संभव तो कोई बात नहीं, शाम में एक दीपक जला दीजिएगा सरसों के तेल का। विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए दो लौंग डाल दीजिएगा इस दीपक में। शिव जी से प्रार्थना करें कि जीवन के कष्ट कम हो जाए। अगर आपके जीवन में कैसी भी परेशानी है, धन की परेशानी है या आर्थिक परेशानी है, स्वास्थ्य की परेशानी है या आपको किसी भी तरह का कोई मनोकामना पूर्ति करना है, तब एक छोटा सा काम कीजिएगा। होली वाले दिन शाम के समय शिव जी के मंदिर में जब दीपक जलाइएगा तब सात कौड़ी या ग्यारह कौड़ी शिव जी पर अर्पित कर दीजिएगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी। और इस दिन होली के दिन या होलिका दहन के दिन गाय को जो आपके घर में बना है, जैसे मालपुए विशेष तौर पे बनते हैं होली के दिन, तो मालपुए जरूर खाइए, पर गाय के लिए भी निकालिएगा, क्योंकि पहला आहार तो गाय का ही होता है, तो पहले ही निकाल कर रख दें। और अगर मान लेते हैं आपके यहाँ लेट से बनता है, बहुत जगह दूसरी टाइम में बनता है, पहले टाइम में अलग चीज़ खाते हैं, तो तो आप ऐसे में गुड़ खिला दीजिएगा गाय को। रविवार का दिन भी है, जीवन की मुश्किलें कम हो जाएगी। होलिका दहन चूँकि रात में होगी, तब आप होलिका दहन में जब जाइएगा तो अपनी मन्नत के अनुसार तमाम चीज़ें अर्पित कीजिएगा। इसके बाद आप वहाँ से अगले दिन सुबह थोड़ा सा राख ले आइएगा होलिका दहन की। लाल कपड़े में उसको बांध कर थोड़ा सा राख आप अपने धन के स्थान पे या व्यापार के स्थान पे अपने घर में भी कहीं भी सुरक्षित रख दें। जीवन में बरकत होती रहेगी, किसी भी तरह की तंत्र मंत्र की क्रिया आपके ऊपर असर नहीं करेगी। और इसके साथ ही एक साफ सुथरे बर्तन में, कोई भी बर्तन हो सकता है, मिट्टी का भी हो सकता है, थोड़ा सा होली का राख रखिएगा, उसमें सरसों के दाने और थोड़ा सा नमक मिलाकर ओपन ही रख दीजिएगा। आप पूरे साल सुरक्षित रहेंगे। अगले साल बहते हुए जल में विसर्जित कर दें या फिर कहीं पवित्र जगह में मिट्टी में दबा दीजिएगा। नियमित रूप से आप इस राख से तिलक लगा सकते हैं, नज़र दोष से बचे रहेंगे। और एक और काम कीजिएगा, होली की राख में थोड़ा सा सरसों, सिर्फ सरसों मिलाकर घर के बाहर चारों तरफ हल्का सा डाल दें। कोई आपके तरफ आंख उठाकर यानी गलत नज़र से देख भी नहीं पाएगा, उल्टे वो पतन की राह पर चला जाएगा। ये तो सिंपल तरीका से हमने आपको बताया कि क्या करें, लेकिन अब चूंकि हमने रखा है टॉपिक कि घर के बाहर फेंक दें, क्या फेंकेंगे बुरी बलाओं से मुक्ति पाने के लिए? देखिए, होलिका दहन में तो आप तमाम चीज़ें अर्पित करेंगे ही ताकि जीवन की परेशानी समाप्त हो जाए। जैसा कि हमने कहा स्वास्थ्य की परेशानी है तो उपटन लगाइए और थोड़ा सा उपटन शरीर से लेकर एक नियम करना है, अग्नि में डाल दें और होली की राख से पूरे शरीर में लगाकर गुनगुने पानी से स्नान करें तो स्वास्थ्य समस्या दूर होती है। लेकिन जीवन के तमाम मुश्किलों से बाहर आने के लिए आप थोड़ा सा सरसों अपने हाथ में ले लें, अपने घर के सभी सदस्य के सर से तीन बार या पांच बार उल्टा वार लें और ले जाकर घर से मुख्य दरवाजे के बाहर फेंक दें। पीछे मुड़कर मत देखिएगा, हर मुश्किलों से, बाधाओं से मुक्ति मिलेगी।
हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।